बीज़पी नेताओं पर आग बबुला हुए करनाटक के डिप्टी सीम डेके शुफ कुमार की ये तस्वीर बीत दिन करनाटक विधान सभा की है जहां सदन की दूसरे दिन बीज़पी नेताओं और प्रदेश के मुख्य मंतरी सद्धा रमया की बीच चुनावी वादों को लेकर बहस चुड़ी जो कि देखते देखते इतनी बढ़ी के स्पीकर अब्दुल खादर को कुछ देर के लिए सदन स्थागित करनी पड़ी दरसल बीज़पी विधायक सदन में कॉंग्रेस सरकार के खिलाव प्रदर्शिन कर रहे थे बीज़पी का आरोप था कि कॉंग्रेस सरकार अन भागिय योजना को समय से लागू नहीं कर पाई बीज़पी के सारोप के बाद करनाटक विधान सभा का महौल गर्मा आ गया जिसके बाद प्रदेश के पूर्व मुख्यमंतुरी बंमई और वरतमान मुख्यमंतुरी सिद्धा रमया आमने सामने आ गये और दोनों की बीच जम कर बहस देखने को मिली बीते दिन जब स्पीकर ने विधायक शिवलिंग गौडा को प्रशनकाल में प्रशन पूछने को कहा तो बीज़पी नेता बसवराज बंमई आरेशोग के साथ कई विधायक विरोध करने लगे और स्पीकर के प्रशनकाल को निलंबित करने और उन्हें कांग्रिस के घोशित कारणों पर चर्चा करने के लिए समय देने की मांग करने लगे बीज़पी के इस हंगामे के बाद विधान सभा को संबोधित करते हुए मुख्यमंतुरी सिद्धा रमयया ने विपक्षी नेताओं से हंगामा रोकने का नोरोध किया और कहा प्रशनकाल तक आप जो भी प्रशन उठाना चाहें उठा सकते हैं हमारी सरकार हर बात का जवाब देने को तैयार है ये प्रशनकाल और शून नेकाल के बाद दी होगा मुई बीज़पी नेताओं के संगामे के बाद मामले में डीके शिफकुमार काफी गुस्सा हो गए और उन्होंने बीज़पी पर कटाक्ष करते हुए कहा बीज़पी पांच जुनावी गारेंटियों को पचा नहीं पा रही शिफकुमार का कहना था कि प्रशनकाल को होने दीजे फिर हम आपके हर सवल का जवाब देंगे यतना ही नहीं मामले में बीज़पी को घेरते हुए शिफकुमार ने बीज़पी से पूछा आपने सभी खातु में 15 लाग जमा किये हमने जो वादा किया है हम उसे पूरा करेंगे बीज़पी हमारे खिलाब धरना दे रही है जबकि उन्हें पहले मोदी जी और केंदर के खिलाब धरना करना चाहिए क्योंकि उन्हें FCI को चावल देने से रोका है लेकिन हमारे योजना का प्रचार प्रसाद करने के लिए मैं उनका अभारी हूँ करनाटक सरकार ने योजना में चावल की जगह पैसे देने का आलान किया वो इसलिए क्योंकि FCI ने किंदर सरकार के आदेश के बाद राज्य को चावल देने सिंकार किया था जिसके बाद से ही राज्य सरकार और बीजपी नेता आमने सामने है नमस्कार मैं हूँ मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई ख़बर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है योस 24